वेलकम टू बविता किसान किचन अज मैं राजस्थान की मसूर प्याज की कचोडी बना रही हूं जो कि खाने में बहुत ज्यादा टेस्टी होती है यह फ्राइ होने के बावचुद भी खाने में इतनी हेवी नहीं लगेगी तो आइए बनाना सुरू करते हैं प्याज की कचो अब गड़ाई में तीन टेबल स्पून रिफाइन तेल डाल रही हूं अब कुछ साबुत मसाले डाल रही हूं जैसे जीरा है आदा चमज कालोंजी है वन फोर्ट चमज एक चमज साबुत धन्या उसको दो टुकुड़े में तोड़ लिया है और एक चमज सौंफ है साथ ही अब यह चमज दाल रही हूं और इन सब को भी तेल में मसाले के साथ बूल लेते हैं जिससे सब की खुषबूत बहुत अच्छी आजाएगी एक साथी खड़े मसाले बहुत अच्छा लगता है अब यह प्याज जो ने बारी काटके रखेते हैं वो सारा इसमें डाल देते ह बहुत हाई फ्लेम में नहीं करेंगे और लो टू मीडियो में इसको पकाएंगे अब इसमें मैं अधा चमज नमक डाल देते हूं जिससे प्याज जल्दी पक जाएगा और इसको वापस चलाते वे हलका सा ब्राउन होने तक इसको पकाना है प्याज को अब बड़ तसल्ली स प्याज हो गया है अब इसमें सुखा मसाला डालते हो हलदी डाल दिया थोड़ी सी एक चमज लालमीज पावडर डाल रही हूं एक चमज धनिया पावडर डाल रही हूं साथ ही दो चमज बेसन डालोंगी बेसन से बाइंदिंग आ जाती है और कचोरी में बहुत अच्छा जाता है जब यह भूनता है जाता है तो इसमें बहुत अच्छी थी हम्हें खुजबू आती है इसने मसाला का डेस्ट दुगना बढ जाता है और यह मसाला और बेसन सब भून गया है अब थोड़ा सा मैसर से मैस कर देंग जिससे तषी मैस हो जाएगा तो कचोरी बढ़ने में भी दिक्कत नहीं आएगी और नहीं निकलेगी और यह मैस हो गया है अब इसमें मैस करके मैं डाल देती हूं इसमें बाइंडिंग काम करेंगा खाली प्याज की कोच्छी में प्याजी निदानेगे थोड़ा सा अलू डाले से उसका टेस्ट ओड बढ़ जाता है और प्या मैं गरशाम हम चूर डाले हैं और आधा गरण मसाला पाउडर यहां Możí हरूड हर साथ है बहुत लिए कंप्र चीनी अतर जातें हराग भुवांच करता चीनी तोंकर का अकमाट यौ डालेंड य। चछामसाले सवाद तोंकर नम क्तिकोशा के डाल आर बारणाय ब़दी आ बनाया मसाला अब इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं तब तक कचोडी की डो लगाते हैं इसमें दो कप मैदे में आदा चमच नमक डाला है और वन फोट चमच में कलोंजी डाल रहे हूं अब सुखे इंग्रिंट को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं अब इसमें में चार से चमच divine तिल डाल लें और इसके अच्छा मौन कर लेंगे इसको के अच्छी ओंइक मसल मसल कर तेल आटो को सभी इंगे मोईसी अच्छा अज़गा जाए गए अब इसमें थोद话 फूहँ ओपानी ब में फुल्य हैर नियुसус यव्ड कर लिये खावर बनाएग तो हुए पुली फुली बनेगी इतना गीला आटा लगाना है अब इसको थोड़ा सा पटक लेंगे इसको 10 से 15 बार पटक लेजेगा जिससे कचोड़ी अच्छे से फुलेगे नरम होगी इतना अच्छा आटा लगके त्यार हुआ है अब इस दो बिल्कुल रेडी है जिससे कचोड़ी को बढ़ने में इजी हो जाएगी और इस सब के 13 लड्डू बने हैं अब इसको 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 इन निकाल देते हूं अब इस लोई को तोड़ लेते हैं चोटे-चोटे कचोड़ी को मैं हलवाई जैसे तोड़ते हैं से अंगूठे के बीच में दबा के जावर लोई तूटती है और बहुत अच्छा स्मूथली निकलता है अब मैं भर के दिखा रही हूं इसकी फिलिंग तेली में दबाया एक लड्डू रखा अब इसको अंगूठे के बीच में इसे रखा जिससे मसाला अंदर चल नीचे चला गया और एक्स्ट्रा मैदा बह इसको ऐसे दबाया इसकी फिलिंग बहुत ध्यान से करनी है अगर कोई भी कचोडी के अगर फिलिंग अच्छी नी होगी तो वह खुल जाएगी और टेल भी खराब हो जाएगा और कचोडी भी बेकार हो जाएगी तो यह देखिए कचोडी फटे नहीं कहें से भी इस चीज लीज़ा इसके कचोडी और अच्छी बाती शीच पाल फिल्क 마음에 Hmm एक लेका फिल्प्रेस हो जाएगी कचोडी एक हटिव होते ऑपको एससे चार् बातव से युद् पर्ति तरस दबाया ओसे प्रेस करेंगे ऐसे सब कचोडियों को तैयार कर लेंगे के तढ़ेके लिए तेया करें लिया तैया है। कचोडी रेडिये में घर्ण रखा है। में तले करें देते हैं. ただ तेल में पेल gef我們 वाँ भी प्रेशन छाएं, हम या नहीं की होगी। कचोडी वन्हें अजने हो बेला हैbelों नहीं किया हूए। क्योंकि डायरेक्ट अगर हम तेज आज डालते हैं तो इसमें कचोड़ी में उपर स्टीम लगते ही वह उपर से दाने निकल जाते हैं जो कि देखने में बहुत बुरा लगता है और इसका स्वाद भी अच्छा नहीं आता है और इसको बहुत तसली से तलना पड़ता है अब मैं कचोड़ी को पलट रही हूँ इतने देर मैंने कचोड़ी को बिल्कूल भी नहीं चेड़ा अगर बीच में चेड़ेंगे तो कचोड़ी टूटने का डर रहता है और जब फूलने लग जाए तभी इसको पलतेंगे एक डर बचाना मसाला बिलकूल परफेक्ट मेज कर बनाया और और एकडम तेरे कर चोड़ी या एक बरावर की इस मेज कर बशूड़ी आपको बहुत जादा च्राइब कर च्राइब था उन्याना इसके आपको बहुत जादा पसंद यह देखे सारी कचोडिया बिल्कुल परफेक्ट एक बराबर सिकी हैं और जब दुबारा डालेंगे तो भी फिल्म को फ्रा लोग करके ही डालेंगे दुबारा जो भी एक्स्रा कचोडी तर लेंगे तो अब मैं आपको तोड़ के दिखा रही हूं कितनी खस्ता और कितनी अगर पसंद आ रही है तो लाइक कीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजेगा थैंक यू